नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश congress के दो बागी विधायकों अदिति सिंह और राकेश सिंह को बड़ी राहत मिली है। Congress पार्टी ने दोनों विधायकों की विधानसभा सदस्यता खारिज करने की याचिका दी थी, जिसे विधानसभा अध्यक्ष Hriday नारायण सिंह ने खारिज कर दिया। विधानसभा अध्यक्ष ने सबूतों के अभाव में इस याचिका को खारिज कर दिया। ये फैसला congress के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। बता दें कि सोमवार को विधानसभा अध्यक्ष ने दोनों पक्षों की दलीलों की लंबी सुनवाई के बाद अपना फैसला सुनाया। उन्होंने अदिति और राकेश को congress सदस्य मानते हुए साक्ष्यों व सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आधार पर दल बदल कानून के दायरे में नहीं आने की बात कही। इस निर्णय के बाद दोनों की विधायकी बनी रहेगी और दोनों को सदन में congress सदस्य के तौर पर मान्यता मिलेगी। दोनों बागी विधायक रायबरेली जिले से हैं। अपने पक्ष में फैसला आने के बाद अदिति सिंह ने कहा कि सच्चाई की जीत हुई है। उन्होंने कहा, हम मामलों को जीत चुके हैं और मैं कहना चाहती हूं कि सच्चाई परेशान हो सकती है, लेकिन पराजित नहीं।
केस हम जीत गए हैं और इसमें मुझे बस यही कहना है कि सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। मेरी बस इकलौती ये गलती थी, जिसको ये गलती मानते हैं, कि मैं विधानसभा गई थी 2 अक्टूबर को अपनी जनता की समस्याएं, परेशानियां रखने, जिस काम के लिए मैं निर्वाचित हूँ उस काम का निर्वहन करने के लिए मुझे ये सज़ा उन्होंने दी। और आज पूरा मैटर माननीय विधानसभा के हमारे आदरणीय अध्यक्ष जी ने उस पर अपना फाइनल डिसीजन सुना दिया है कि ये कोई जिसमें उन्होंने फ़ाइल किया था ये एंटी डिफेक्शन के उसमें है ही नहीं कि कोई भी विधायक, हर विधायक को हक है कि वो विधानसभा जाके अपनी बात सदन में रखें।
गौरतलब है कि congress विधानमंडल दल की नेता आराधना मिश्रा मोना ने विधायक अदिति सिंह की सदस्यता समाप्त करने के लिए विधानसभा अध्यक्ष के समक्ष 26 नवंबर 2019 को एक याचिका दी थी। congress का आरोप है कि अदिति सिंह ने पार्टी व्हिप का उल्लंघन करते हुए 2 अक्टूबर 2019 को योगी सरकार द्वारा बुलाए गए विधानसभा के विशेष सत्र में हिस्सा लिया, जबकि पार्टी ने गांधी जयंती पर सरकार के इस विशेष सत्र का बहिष्कार करते हुए विधायकों के लिए व्हिप जारी किया था। अब फैसला अदिति सिंह के पक्ष में आने से congress को बड़ा झटका लगा है। congress इस फैसले के खिलाफ हाईकोर्ट का रुख करेगा।
Congress पार्टी ने उत्तर प्रदेश की विधानसभा में माननीय अध्यक्ष विधानसभा के समक्ष 10th schedule में दो याचिकाएं प्रस्तुत की थी, श्री राकेश सिंह व सुश्री अदिति सिंह की सदस्यता रद्द करने की। पिछले कई दिनों से इस मामले की बहस चल रही थी माननीय विधानसभा अध्यक्ष के समक्ष। आज विधानसभा अध्यक्ष का निर्णय आया है। मैं मानती हूँ कि पूरा निर्णय सत्यता से परे है। जो साक्ष्य हमने प्रस्तुत किए थे उनकी अनदेखी हुई है, नियमों की अनदेखी हुई है। हम इस पर विधिक राय ले रहे हैं और हम उच्च न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाएंगे और हमें पूरा विश्वास है कि जो साक्ष्य हमने प्रस्तुत किए थे उनके आधार पर उच्च न्यायालय में हमें अवश्य न्याय मिलेगा।
आपको बता दें कि अदिति सिंह ने जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाए जाने के फैसले पर मोदी सरकार का समर्थन किया था। हाल ही में कोरोना वॉरियर्स के लिए पीएम मोदी की अपील पर भी उन्होंने दिए जलाए थे। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।